कुशन कर रहा है कि अंकित मुल्व पर 30% 40% की दो क्रामागत छूट देने के बाद वस्तु को 420 रुपे में बेचा जाता है तो अंकित मुल्व ग्याद करना है ठीक है प्राइज कितनी है एक रुपे है और इस पर 30% की छूट दे जाता है यानिके 70 रुपे में बेचे जा रहा है 40% की छूट यानिके 60 रुपे में बेचे जा रहा है और टोटल प्राइज ओफरल 450 रुपे है कर जाएगा तो को असान डाटा है तो यह सी लिए मैंने यहां से इस तरीके से गिया साथ से जाएगा कितना 60 रुपे 6 जाएगा कितना आपका 10 रुपे एक्स की वैल्यू कितने आ गई आप इस तरीके से भी कर सकते थे आप इस तरीके से भी कर सकते थे